नमस्कार दोस्तो मैं हूँ वरुन पांडे और आप सभी हुमाई यूटूब चैनल में हर्तिक स्वागत है जैसे दोस्तो आप जानते हैं कि इस चैनल पे हमेशा मोबाइल की न्यूट ट्रिक आती रहती है चाहे हो सेटिंग को पर हो चाहे हो किसी इसू को पर हो तो आज दोस्तो मैं आपके लिए बहुत ही जबजस्त वीडियो लेकर आया हूँ वीबोवी 20 में कैसे आप 4G बोल्टी सेट कर सकते हैं जैसे काफी लोग को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है वीबोवी 20 में 4G सेट करने में और 4G नेटवर्क नहीं सेट हो पा रहा है जिससे उनका नेट स्लू चल रहा है तो आज मैं आपको दोस्तो बहुत ही जबज़स्त सेटिंग बताने वाला हूँ बोल्टी 4G सेट करने के लिए चाही हो जो भी सिम हो जो भी सिम अपने सलोट में लगाये हुए हो तो चले दोस्तो आप चैनल को आपको अपने सेटिंग में जाणा जरूरी है सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको बताता हूँ क्या कि आपको यहाँ पर करना होगा सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है phone clone और sit night light schedule यहाँ पर आपको ऐसे interface देखने को मिल जाते हैं उसके बाद दोस्तों इसरे number पर network and internet का option मिल जाता है जो कि दोस्तों वहाँ पर आपको click कर देना है जैसे आप click करते हैं दोस्तों आपको ऐसा interface देखने को मिल जाता है जहाँ पर wifi, sim card and mobile network का भी option मिल जाता है sim card and mobile network के option पर आपको click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका sim card का option खुल जाएगा जहाँ पर mobile data और यहाँ पर आपको sim slot भी दिखाया जाता है mobile data को on कर लेते हैं हमारा 4G voltage set हुआ है तो मैं आपको ही दिखाऊंगा कैसे आप 4G voltage set कर सकते हैं मैं जो भी number पर sim लगाया हूँ उस पर आपको click करना होगा जैसे दोस्तों अगर आप geo sim लगाया है हो first में तो आप geo sim का अगर set करना जाते हैं तो first पर आपको click करना होगा लेकिन हम दोस्तों अपने sim को दूसरी number slot में रखाए हुए हैं तो इसलिए हम दूसरे number के slot पर click करते हैं यहाँ पर जैसे मैं दूसरी number पर click करता हूँ हमारा इसा interface देखने को मिल जाता है अगर आप sim नहीं लगाया होंगे तो आपको यह सब जो नीचे वाला option है यह सब नहीं सो होगा तो मैं sim लगाया हुआ हूँ उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर roaming क्लिक कर देना है इससे कुछ benefit तो नहीं होता जल्दी आप जब roaming area में जाएंगे जहां से आपका कुछ roaming कटने start हो जाता है अगर आप इसको on किये रहते हैं तो आपका net problem नहीं होता है आपका net बराबर चलता रहता है इसलिए roaming यह on किया जाता है और यहाँ पर साथ में दोस्तों नीची आप आने के बाद आपको एक option मिल जाता है बोल्टी यहाँ पर दोस्तों यह आप रहेगा तो यहाँ उपर आप देख रहे हैं बोल्टी नहीं सेट हो रहा है जा पर आपको इसलिए?